नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल keystosuccess में। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि mp police का एग्ज़ाम आठ जनवरी से होने वाला है और ये लगभग एक महीने तक चल सकता है। और आपको पता है कि mp police में जो होता है कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप सौ नंबर का पेपर होता है तो सौ नंबर के पेपर में जो पंद्रह क्वेश्चन होते हैं वो साइंस के होते हैं, ठीक है। पाँच से दस क्वेश्चन जो होंगे वो mpgk के होंगे। तो mpgk की तो MCQ series चल रही है। जो पुराने वाले जितने भी पेपर हुए हैं mp police Vyapam के जितने भी पेपर हुए हैं उसके वीडियो डाल दिए गए mpgk MCQ series के नाम से। और साइंस के जो क्वेश्चन आते हैं वो पंद्रह मार्क्स के आते हैं, ठीक है। पंद्रह नंबर पक्का हो सकता है आपका यहाँ पे। तो ये पंद्रह नंबर के लिए आपको क्या करना है, जो साइंस के जो हमने MCQ series डाली है वो पूरा व्यापम का है। आपको व्यापम की जो प्रीवियस ईयर के पेपर लेने जाएंगे आप या फिर बुक लेने जाएंगे उसकी ज़रूरत ही नहीं है आपको, क्योंकि उसका ऑलरेडी हमने वीडियो बना करके डाल दिया है। और एक लास्ट पीडीएफ बची है उसकी, तो ये पीडीएफ जो बची है कम से कम एक सौ चालीस पेजेस की है, तो इसमें भी दो तीन हज़ार क्वेश्चन होंगे, तो उसको भी कवर कराने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और उसके अलावा देखिए आपको पता है कि इसका वेटेज क्या होता है, सौ नंबर में से चालीस और तीस का तो आपको पता है कि रीजनिंग हो जाता है, तो सत्तर नंबर तो यहीं से हो जाता है। पंद्रह का आपको साइंस पकड़ लीजिए तो ये हो जाता है आपका एट्टी फाइव। अब ये जो बाकी का रेस्ट ऑफ पंद्रह नंबर बचता है ना, ये पंद्रह हो जाएगा mpgk हो जाएगा, करंट अफेयर हो जाएगा, लूसेंट जी के हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से पूछ पूछ करके ये पंद्रह नंबर पक्का कर लेता है। तो आपको क्या करना है, चालीस और तीस सत्तर तो आपको यहाँ से मैथ्स और रीजनिंग से कर लेना है। अब ये जो पंद्रह साइंस के और दस नंबर आपको mpgk के, इसको ये दोनों वीडियो से कवर कर लीजिएगा, ठीक है। तो MCQ series देख लीजिएगा साइंस की, हमने स्टार्ट काफ़ी समय से कर दी गई है, लेकिन आपने अभी तक अगर नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, आप जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आप लोग पहला क्वेश्चन देख रहे हैं कि क्या है, जनरल साइंस क्वेश्चन है और ये सब क्वेश्चन व्यापम के ही आपको देख लीजिए। यहाँ पर आपको इसका प्रूफ मिल जाएगा कि एमपीपीईबी ने पूछा गए थे, जितने भी एग्जाम हुए थे व्यापम जितने भी एग्जाम लेता है जिसमें साइंस पूछी जाती है वो सब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये ग्रुप टू में पूछे गए थे साइंस, तो उसके क्वेश्चन है और इसकी पीडीएफ आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे, आप लोग वहाँ से भी लगा सकते हैं। लेकिन अभी तो आप यहाँ से वीडियो देखिए, वीडियो के साथ आप ऑप्शन सुनिए और ऑप्शन के साथ आप आंसर भी देखिए। ऑप्शन देखने के साथ आप लोग कोशिश कीजिएगा कि सही आंसर क्या है आपको पता है नहीं, और नहीं पता है तो आप लोग देख लीजिएगा राइट आंसर। और अगर कोई क्वेश्चन यूनिक लगता है जिसका आपको आंसर पता ही नहीं है, आपने कभी सुना ही नहीं है, तो उसको जाकर के नोटबुक में ऐड कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, लोहे का शुद्धतम रूप क्या होता है? रफ लोहा, पिग लोहा, इस्पात, कास्ट लोहा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? रफ लोहा, मतलब रॉड आयरन बोला जाता है जिसे। नेक्स्ट है इसके बाद एंटी डायूरेटिक हार्मोन का कार्य क्या होता है पूछा गया है। ऑप्शन देख लीजिए, वृक्क में जल का पुनः अवशोषण को प्रेरित करता है, रक्तदाब को बढ़ाता है, पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन का स्रावण रोकना और हृदय स्पंदन की गति को कम करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वृक्क में जल का पुनः अवशोषण को प्रेरित करना। तो आपको पता है कि व्यापम की साइंस जो है काफ़ी स्ट्रांग आती है, ठीक है, काफ़ी हार्ड आती है, तो आपको हार्ड तैयारी ही करना पड़ेगा, ठीक है। निम्न में से किस अभिक्रिया में रासायनिक ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होती पूछा गया? किण्वन, श्वसन, प्रकाश संश्लेषण और उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? उपरोक्त में से कोई नहीं।
नेक्स्ट है इसके बाद किस प्रकार की सेलों में स्वर्ण व तांबे जैसी धातुओं की प्रचुरता पाई जाती है पूछा। प्राचीन रूपांतरित, प्राचीन अवसादी, प्राचीन आग्नेय और नव रूपांतरित। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? प्राचीन आग्नेय। तो जितनी प्रकार के भी चट्टानें होती है उसके बारे में डिटेल में देख लीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है। आपको वैसे तो डिटेल में ही पढ़ना चाहिए, चाहे कोई भी एग्जाम हो। आप लोग क्या करते हैं, फौरी तौर पर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही पढ़ते हैं। फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हमेशा एग्जाम के एक महीने पहले ही देखी जाती है, उसके पहले पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए आपको। जल आयनिक लवण के लिए सबसे अच्छा विलायक है क्योंकि इसका उच्च द्विध्रुव आघूर्ण होता है, इसकी विशिष्ट ऊष्मा उच्च होती है, इसका उच्च क्वथनांक होता है, यह रंगहीन होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका उच्च द्विध्रुव आघूर्ण होता है। नेक्स्ट है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस में मुख्यतः क्या होता है पूछा गया। यूनिवर्सल क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। राइट आंसर देख लेते हैं इसका राइट आंसर ऑप्शन आप लोग देख लीजिएगा, राइट आंसर बताते हुए चलते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका मेथेन, ब्यूटेन और प्रोपेन। नेक्स्ट है अठारह कैरेट स्वर्ण में शुद्ध सोने का कितना प्रतिशत होता है पूछा गया। सौ सौ प्रतिशत, साठ प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत और अस्सी प्रतिशत। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? पचहत्तर प्रतिशत। नेक्स्ट है प्रतिजैविक औषधियों का उपयोग किससे बचने के लिए किया जाता है? कर्क रोग, तंत्रिका विकार, जीवाणु जनित रोग और मलेरिया। तो राइट आंसर क्या होगा? जीवाणु जनित रोग, मतलब बैक्टीरियल डिसीज की बात की जा रही है यहाँ पर। नेक्स्ट है सोडा जल में मुख्यतः क्या होता है पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन देख लेते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रस अम्ल, कार्बोनिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड। तो राइट आंसर क्या होगा? कार्बोनिक अम्ल। नेक्स्ट है जल की स्थायी कठोरता हटाने के लिए क्या मिलाया जाता है? चूना, फिटकरी, सोडियम कार्बोनेट, पोटेशियम परमैंगनेट। तो राइट आंसर क्या होगा? Sodium carbonate. नेक्स्ट है निम्न में से किसे एक स्नेहक के रूप में उपयोग किया जाता है? आयरन ऑक्साइड, ग्रेफाइट, सिलिका और हीरा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ग्रेफाइट। तो आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि सिर्फ mp police में ही पूछा जाएगा। तो एमपी में जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें अगर साइंस पूछी जाती है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको अभी बताया था कि ग्रुप टू का जो एग्जाम होता है उसमें भी साइंस पूछा जाता है। स्टेनो हो, एएसआई हो, एसआई हो, mp police हो, व्यापम हो, पीएससी हो, सभी एग्जाम में पूछा जाता है साइंस। तो आपको ये क्वेश्चन सभी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आपको उस हिसाब से लगाना, वो मेंटेलिटी लेकर लगाना चाहिए। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी गैस वायु से भी हल्की होती है? Ammonia, oxygen, chlorine, carbon dioxide. Right answer क्या हो जाएगा इसका? अमोनिया। नेक्स्ट है कौन सी धातु सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है पूछा है। Sodium, lithium, cerium, francium. Right answer क्या होगा? फ्रांसियम। नेक्स्ट है निम्न में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है पूछा है। जस्ता, तांबा, स्वर्ण और चांदी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चांदी। नेक्स्ट है पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है पूछा गया है। उर्वरक बनाने में, लवक लवण बनाने में, औषधि बनाने में, ग्लास बनाने में। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? उर्वरक बनाने में। कोशिश करेंगे कि वीडियो को एटलीस्ट पंद्रह मिनट तक रखे, ठीक है। अब ये जो नेक्स्ट पेपर है वो नायब तहसीलदार डिपार्टमेंटल जो रिक्रूटमेंट होता है उसमें पूछा गया था, ठीक है। जैसे कि आप लोग पटवारी बन जाते हैं या कई लोग पटवारी बन गए होंगे दो हज़ार सत्रह के पेपर में, तो उनने डिपार्टमेंटल पेपर दिया होगा नायब तहसीलदार के लिए, तो उसमें साइंस पूछा जाता है, ठीक है। तो ये देख लीजिए क्वेश्चन।
पहला क्वेश्चन है, सापेक्ष घनत्व की इकाई क्या है? इसकी कोई इकाई नहीं होती। किलोग्राम प्रति मीटर, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। राइट आंसर क्या होगा? इसकी कोई इकाई नहीं होती। नेक्स्ट है, दूध की उपलब्धता के साथ साथ एक बेहतर और अधिक प्रभावी उपयोग खालिस्तान का नेतृत्व करता है। श्वेत क्रांति, काली क्रांति, नीली क्रांति और हरित क्रांति। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्वेत क्रांति। वर्गीस कुरियन भारतीय श्वेत क्रांति के जनक है, ठीक है। नेक्स्ट है, पृथ्वी के जीवन समर्थन क्षेत्र को खालिस्तान कहते हैं, पूछा है। वायुमंडल, जैवमंडल, जलमंडल और क्या हो जाएगा? स्थलमंडल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जैवमंडल। नेक्स्ट है सेवाल। नेक्स्ट है सेवाल लाइकेन का एक सहजीवी संघ है। ब्रेड मोल्ड और हरे सेवाल का, मशरूम और हरे सेवाल का, खमीर और हरे सेवाल का और साइनोबैक्टीरिया और कवक का। राइट आंसर क्या होगा? साइनोबैक्टीरिया और कवक का। नेक्स्ट है इसके बाद निम्नलिखित में से कौन भूमिगत तने से पुनः उत्पन्न होता है? मूली, आलू, गाजर, शकरकंद। राइट आंसर क्या होगा? आलू। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा अंतरण की सबसे तेज विधि है? सिर्फ विकिरण, सिर्फ चालन, सिर्फ संवहन, चालन और विकिरण दोनों। राइट आंसर क्या होगा? सिर्फ विकिरण। नेक्स्ट है सब जब सफेद प्रकाश को लाल कांच की प्लेट से गुजारने की अनुमति दी जाती है तो कांच की प्लेट क्या करती है पूछा गया। इसके माध्यम से किसी भी रंग को गुजरने की अनुमति नहीं देती। इसके माध्यम से केवल लाल रंग को गुजरने की अनुमति देती है। इसके माध्यम से सभी सात रंगों को गुजरने की अनुमति देती है। इसके माध्यम से लाल रंग को गुजरने की अनुमति नहीं देती। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसके माध्यम से केवल लाल रंग को गुजरने की अनुमति देती है। नेक्स्ट है इसके बाद कुछ बीजों में अंकुश और कांटे होते हैं या बीजों के यह बीजों को निम्न में मदद करते हैं। दुश्मनों से बचाव, मूल शरीर से संलग्नता में, अन्य जानवरों के रोए से संलग्नता में और शुष्कता से रोकथाम में। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? अन्य जानवरों के रोए से संलग्नता में। नेक्स्ट है पदार्थ के घनत्व का सही क्रम पूछा गया है। ऑप्शन देख लीजिए, जल, कपास, शहद, हवा, खड़िया। वायु, कपास, जल, शहद, खड़िया, वायु, जल, शहद, खड़िया, कपास और कपास, जल, शहद, खड़िया और वायु। खड़िया यानी क्या है? चौक, ठीक है। देख लीजिए ऑप्शन क्या हो जाएगा? वायु होगा, फिर उसके बाद कपास होगी, फिर जल होगा, शहद होगा, खड़िया। तो सबसे ज़्यादा डेंसिटी किसकी होगी? खड़िया की, और सबसे कम वायु की। नेक्स्ट है इसके बाद उस तत्व को पहचानिए जिसके नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या समान होती पूछा गया। तो एल्यूमिनियम, कार्बन, मैग्नीशियम और सोडियम दिया गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? देख
तो इसे कैसे निकालेंगे? निकालने के लिए फॉर्मूला है, ठीक है। पहली बात तो आपको ये जान लेना चाहिए कि जैसे कि मान लीजिए मैग्नीशियम है, ठीक है, तो इसका जो परमाणु क्रमांक कितना है बारह, और इसका जो परमाणु परमाणु भार है वो कितना है चौबीस हो जाएगा। परमाणु भार का मतलब क्या होता है? एटॉमिक मास, और ये एटॉमिक नंबर हो जाएगा। तो जो एटॉमिक नंबर होता है, जो परमाणु क्रमांक होता है, वही प्रोटॉन की संख्या होती है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? बारह प्रोटॉनों की संख्या हो जाएगी। अब बात रही कि न्यूट्रॉन निकालेंगे कैसे, और तो न्यूट्रॉन निकालने के लिए अपने पास फॉर्मूला है कि
न्यूट्रॉन इक्वल टू क्या होता है? मास, मतलब atomic mass minus atomic number, ठीक है। तो एटॉमिक मास कितना दिया हुआ था उसने? चौबीस दिया हुआ था, और एटॉमिक नंबर कितना है अपने पास? बारह है। तो इसमें से माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा? बारह। और उसने पूछा क्या है कि उस तत्व को पहचान करना है जिसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या का समान है। तो प्रोटॉन की संख्या आपको पहले बता दी गई थी कि जितना उसका एटॉमिक नंबर है, मतलब जिसे जेड से डिनोट किया जाता है। तो इसका परमाणु क्रमांक कितना था? बारह, और अपन ने न्यूट्रॉन की संख्या निकाली कितनी आई? बारह। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था, ठीक है। हिमीभूत सूखे खाद्य उत्पाद निम्न घटना का उपयोग करके उत्पादित किए जाते हैं: अधिशोषण, अवशोषण, वाष्पन, ऊर्ध्वपातन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऊर्ध्वपातन, सब्लिमेशन बोलते हैं जिसे। नेक्स्ट है, नौ किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु में चार मीटर प्रति सेकंड का त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल क्या हो जाएगा? एफ is equal to क्या होता है? एम ए होता है, ठीक है। नौ किलोग्राम यूनिट दे दी गई, त्वरण की बात कर रहे हैं। एक वस्तु में चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करने के लिए कितना बल आवश्यक होगा? तो बल नहीं, बल पूछा है उसने, त्वरण ऑलरेडी दे दिया है, तो नौ चौक कितना हो जाएगा? छत्तीस न्यूटन हो जाएगा, क्योंकि फोर्स की यूनिट क्या होता है? न्यूटन में होता है, ठीक है। तो राइट आंसर देख लीजिए छत्तीस न्यूटन। इस टाइप के अगर न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन पूछ ले जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग कर सकते हैं, थोड़ा बहुत बेसिक चीज़ पता होना चाहिए, ठीक है। इसका नेक्स्ट पेपर है कि group two sub group combined recruitment test था, assistant auditor, assistant accountant officer, accountant and other equivalent post के लिए पूछा गया था, ठीक है, साइंस। तो उसको भी देख लेते हैं, ये एक पेपर और देख लेते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन ध्वनि तरंग को इसके माध्यम से गुजरने की अनुमति नहीं देता पूछा गया है। द्रव और ठोस, गैस और द्रव, ठोस और गैस और निर्वात। राइट आंसर क्या हो जाएगा? निर्वात, ठीक है। नेक्स्ट है, जंग के निर्माण को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक गलत विधि है? क्रिस्टलीकरण, लोहे की सतह पर पेंट लगाना, गैल्वेनाइजेशन और टीन प्लेटिंग। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? क्रिस्टलीकरण। नेक्स्ट है, वायुमंडल में मौजूद जलवाष्प की मात्रा है आर्द्रता, घनत्व, गुरुत्वाकर्षण, हवा की गति। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्द्रता, ह्यूमिडिटी है, ठीक है। नेक्स्ट है, ऐसे पदार्थ जो आंशिक रूप से प्रकाश को अपने माध्यम से गुजरने देते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? पारदर्शी, पारभासी, अपारदर्शी और धातु जो गुजरने देते हैं पूछा गया, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? पारभासी, ट्रांसल्यूसेंट बोलते हैं जिसे। नेक्स्ट है, इसके बाद एक लाल लिटमस नीला हो जाता है जब खालिस्तान के साथ अभिक्रिया करता है। क्षार, लवण, अम्ल, जल। बहुत बेसिक क्वेश्चन, राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्षार के साथ। नेक्स्ट है, एक वाहन द्वारा तय की गई दूरी को नापने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण का नाम पूछा गया है। ऑडोमीटर, स्पीडोमीटर, एक्सेलेरोमीटर और कैलोरीमीटर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑडोमीटर, ठीक है। स्पीडोमीटर स्पीड के लिए होता है, एक्सेलेरोमीटर एक्सेलेरेशन के लिए होता है, और क्या होता है? कैलोरीमीटर उष्मा ताप के लिए होता है, ठीक है, उष्मा के लिए। नेक्स्ट नेक्स्ट है, वह तारा जो स्थिर दिखाई देता है और रात्रि के समय आसमान में अधिक सबसे अधिक चमकता है। टॉरस, सीरियस, ओरियन, ध्रुव तारा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ध्रुव तारा, पोल स्टार बोलते हैं जिसे। नेक्स्ट है, वह सूक्ष्म जीव जो कि एक जैविक नाइट्रोजन फिक्सर है।
खमीर, नीले हरे शैवाल, ब्रेड फफूंद, लैक्टोबैसिलस। तो राइट आंसर क्या होगा? नीले हरे शैवाल। नेक्स्ट है इसके बाद विटामिन डी खालिस्तान के अवशोषण के लिए महत्वपूर्ण होता है, पूछा गया magnesium, phosphorus, calcium, iron. Right answer क्या हो जाएगा इसका? कैल्शियम। नेक्स्ट है वह जीव जो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हुए उन्हें खालिस्तान कहा जाता है। रसोपोषी, केमोट्रॉप्स, ऑटोट्रॉप्स, स्वपोषक, फोटोहेटेरोट्रॉप्स और परपोषी हेटेरोट्रॉप्स। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वपोषक, मतलब जो भोजन अपना स्वयं तैयार करता है। नेक्स्ट है इसके बाद निम्नलिखित में से कौन थायराइड ग्रंथि के समान कार्य करने के लिए आवश्यक है, पूछा गया। सल्फर, लोहा, आयोडीन और पोटेशियम। थायराइड ग्रंथि की बात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा? आयोडीन हो जाएगा। ठीक है, आयोडीन की कमी से क्या होता है? घेंघा रोग हो जाता है, गोइटर। नेक्स्ट है एक खोखले गोले को दो बराबर भागों में काटा गया जाता है। यदि आंतरिक सतह अत्यधिक चिकनी हो तो यह खालिस्तान के रूप में कार्य करेगा। अवतल लेंस, अवतल लेंस, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण और समतल दर्पण। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवतल दर्पण। नेक्स्ट है पौधों में क्लोरोफिल के संश्लेषण के लिए खालिस्तान आवश्यक होता है। Boron, iodine, magnesium, sodium. Right answer क्या हो जाएगा? मैग्नीशियम होता है। ठीक है, अम्ल धातुओं के साथ अभिक्रिया करते हैं और यह उत्पन्न करते हैं hydrogen, carbon monoxide, carbon dioxide और ऑक्सीजन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? हाइड्रोजन। नेक्स्ट है, तो यहीं तक वीडियो देखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। अगले तीन पेपर जो होंगे वो हम अगले वीडियो में करेंगे और उसे पंद्रह मिनट का हो, हो सके तो उसे तीस मिनट तक ले जाने की कोशिश करेंगे और उसमें तीन नहीं कम से कम छः पेपर डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, जैसे जैसे आपका सपोर्ट मिलता जाएगा, जैसे जैसे ज़्यादा शेयर होते चले जाएंगे, जैसे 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 व्यूज़ बढ़ते चले जाएंगे, वैसे वैसे हम लोग कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पेपर सॉल्व करवाए और क्या है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सामने लाए, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट और अस्सी प्लस का टारगेट आप लोग जो लेके चल रहे हैं वो आपका अचीव हो पाए। क्योंकि सभी को पता है कि जो मेरिट है वो इक्यासी के आसपास कुछ चला गया था। ठीक है, तो अस्सी अगर आपके नंबर आ जाएंगे ना तो फिर ये आपका बन के क्या हो जाएगा, सत्तासी, पचासी से सत्तासी तक बनेगा फाइनल। ठीक है, आपके मार्क्स की बात कर रहा हूँ। तो अगर मेरिट आपका 83 तक, 82, 84 तक भी चला जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपको पता है कि बारह तेरह लाख फॉर्म भरे गए हैं, जिसमें से सिंसियर कैंडिडेट की बात कर लें तो कम से कम चार से पाँच लाख होंगे। तो इनके बीच में कंपटीशन है आपका, जिसमें ये जो चार पाँच लाख लोग हैं उसमें से दो तीन लाख ऐसे होंगे जो ऑलरेडी एसएससी, सीजीएल वाले होंगे, आरआरबी वाले होंगे और MPPSC वाले होंगे। ठीक है, और जिसमें इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के भी लोग होंगे। तो ये दो तीन लाख लोगों से असली कंपटीशन तो आपका है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपनी तैयारी पर भरोसा कीजिए, आप अपनी तैयारी के ऊपर विश्वास रखिए। आपने जितना पढ़ा है सफिशिएंट पढ़ा है, किसी से कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है कि उनने कम पढ़ा हो, किसी ने ज़्यादा पढ़ा हो, लेकिन आप अपनी तैयारी जितनी भी की गई है उसके ऊपर विश्वास रखिए। रेगुलर प्रैक्टिस सेट लगाइए, रेगुलर कोशिश कीजिए कि कौन सा टॉपिक, कौन सा टॉपिक गलत हो रहा है उसके ऊपर फोकस करके उसको सुधार कीजिए। ठीक है, thank you so much for watching.